गुरु शुक्र कोई घर जब पहले ठाठ लंबी जगीरों का, योग पूर्ण खुद मंगल करता, खून शाही या वजीरों का। नमस्कार दोस्तों, आज का टॉपिक है मंगल भाव नंबर सात, जो कि बेहद रोचक और मज़ेदार टॉपिक है। मेरी नज़र में मैंने ज़िंदगी में सात नंबर भाव में जब भी मंगल को बैठे देखा है तो उस पर बहुत एक्सपीरियंस हासिल किया है। चलिए बात करते हैं क्या कहती है हमारी lal kitab मंगल सात के बारे में और इस ऐसे इंसानों के बारे में। ऐसा इंसान या तो लंबी जागीरों का मालिक होगा, एक उम्दा ज़िंदगी जीने वाला इंसान होगा जिसे कुदरत की दी हुई हर शय हासिल हो और बेशुमार धन दौलत का मालिक होगा। ऐसा इंसान अपने भाइयों को अगर पालता रहे तो इसकी तरक्की में ज़्यादा चार चांद लग जाएंगे। lal kitab कहती है कि ऐसा इंसान भगवान विष्णु की तरह अपने कुटुंब की पालना करने वाला इंसान होता है, जिसे न्याय करने में कोई संकोच महसूस नहीं होता। इल्म रियाजी का मालिक होगा, यानी कि मैथमेटिक्स का हिसाब किताब रखने की कला ऐसे इंसान के अंदर जन्म से ही होगी, इसके खून में ही होगी। जब कभी भी मंगल अपने दौरे पर आए, यानी कि घूमकर मंगल कैसे भी वर्षफल या गोचर में चार सात नंबर भाव में आ जाए, तो फिर मंगल या फिर ऐसा मंगल की अपनी उम्र चल रही हो, तो ऐसे इंसान की कोई भी बड़ी ख्वाहिश कुदरत एक बार तो उसे ज़रूर पूरी करती ही करती है। इसी के साथ साथ मंगल बद के हालात भी देख लेने चाहिए, क्योंकि जैसा कि मैंने बोला कि ऐसा इंसान या तो उम्दा आला और शाही ठाठ वाली ज़िंदगी का मालिक होगा या फिर गरीबी मुसलिफी का मारा हुआ इंसान होगा। परंतु ऐसे इंसान कभी भी दरमियानी ज़िंदगी का मालिक नहीं होगा। इस जगह lal kitab ऐसा कहती है कि मंगल सातवें सब कुछ उम्दा, धन दौलत परिवार ही सब, सबका सभी रद्दी होगा, बुध मिले मंगल से जब। मैं आपको खुल के समझाता हूँ कि अगर ऐसे इंसान की कुंडली में बुध का संबंध मंगल से हो गया, जैसे कि बुध भाव नंबर एक में, सात में, आठ में, बारह में, या फिर इसने अपनी कैसी भी बेवकूफ़ी से मंगल को बुध के साथ मिला दिया, ऐसे इंसान ने। ऐसे इंसान की कश्ती वहाँ डूबती है जहाँ पानी कम हो, यानी कि आसान हालातों में भी परेशानी गले पड़ जाएगी। इसके हालात ऐसे कब होंगे और उसकी निशानी या खुद की गई हुई गलती, इस पे अब हम रोशन, रोशनी डालते हैं। इसको कृपया आप बहुत ध्यान से समझिएगा और किसी lal kitab के अच्छे जानकार से मिलकर इसका निवारण आपको ज़रूर करना चाहिए। अगर ऐसे इंसान का ताल्लुक खाली या सूखे हुए कुएं से या बोरवेल से हो जाए या वह खुद बना ले और बुध की चीज़ों का कारोबार कर ले, जैसे कि स्टेशनरी का काम या म्यूज़िकल चीज़ें या कारोबार या किताबों का या पेपर का काम, या फिर रिश्ते में अपनी बहन, बेटी, बुआ, मासी, साली या अपने परिवार की कोई बेटी आदि की के साथ व्यापार कर ले, या कैसा भी कोई कारोबारी या कोई और संबंध बना ले, या उनसे पैसा या उनसे मदद लेकर अपने कारोबार में डाल ले, या मंगल की उम्र में ही अपनी बहन बेटी की शादी वगैरह कर दे, या परिवार की कोई बहन बेटी या बेवा डाइवोर्स ही हो जाए और इसको अपने पास रहने दे, ऐसे कई हालात, उसके पास खुद रहना चला जाए तो फिर मंगल अपने जहरीले असर पर आ जाएगा। यही नहीं, मंगल की दशा या अंतर्दशा में या गोचर आदि चल रहा हो या वर्षफल में आ जाए, तब भी ऐसा इंसान अपने घर में कोई रबर प्लांट ले आए, या कोई किसी ने इसको पेन गिफ्ट कर दिया, या कोई निब गिफ्ट कर दी, या ऐसा इंसान कोई म्यूज़िकल साजो सामान खरीद ले, आर्टिफिशियल फ्लावर ले आए, कोई बांस की चीज़ें ले ले, कोई डोर बेल या विंड चाइम ले आए जिसमें खनक हो या टल जैसी आवाज़ आती हो, फिर या फिर इस समय के दौरान घर की कोई सीढ़ियाँ तोड़कर दोबारा बना ले, यहाँ तक कि कोई म्यूज़िकल इवेंट या कोई पार्टी या कोई कीर्तन आदि कर ले, तो फिर मंगल अपने पंगे, गंदे फल इनमें सब में डालने ऐसा डालेगा कि ऐसे इंसान को फिर भगवान याद आ जाएंगे। इसके जहर को उतारने के लिए छोटी कन्या या अपने परिवार की बहन बेटियों को मीठा खिलाना, आस पड़ोस की या परिवार की बेवा औरतों का आशीर्वाद लेना, ऐसे इंसान को बचा जाएगा।
ये आगे आपको मैं उपाय में भी बताऊंगा। ध्यान रखिए, कभी भी ऐसे लोगों की बद्दुआ नहीं लेनी चाहिए, ऐसे सभी रिश्तों की जो मैंने अभी ऊपर बताया। और तो और एक खास उपाय जो मंगल के जहर से बचाव करता है, वह है दीवार तोड़कर बनाने का या दीवार तोड़ने का उपाय। सोशल मीडिया पर इसको मैं पूरा नहीं समझा पाऊंगा, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि कभी-कभी ये ऐसे उपाय सोशल मीडिया पर समझकर करने से नुकसान बहुत अधिक देते हैं, परंतु ढंग से किए जाए तो करामती असर देते हैं। मेरा जो अनुभव रहा है, अगर मंगल सात लड़की की कुंडली में हो तो उसका अगर प्रभाव मंदा हो तो उसका जो एटीट्यूड है उसे अपने ससुराल में कभी भी भूल कर, कभी भी एडजस्ट ही नहीं होने देगा। और अगर लड़के की कुंडली में है तो भी उसकी पत्नी का जो एटीट्यूड है वह उसे हमेशा हाई ही मिलता है। ये दोनों हालातों में आपको जो शादी का लाल जोड़ा, जब भी आप शादी करें, चाहे वो आप लड़की हैं या लड़का, तो आप अपने पार्टनर की जो लाल जोड़ा है वह अपने घर पे मत रखिए। शादी का लाल जोड़ा पहले मंगल गीत गाकर बुना जाता था और उसे फुलकारी आदि में रखा जाता था। उसे फुलकारी भी जो है वह भी मंगल गीत गाकर ही बुनाई की जाती थी और उसमें ही इसे सहेज के रखा जाता था। अब हमारी जो परंपराएं हैं ये लोग भूलते जा रहे हैं, वेस्टर्न कल्चर की तरफ चले जा रहे हैं। परंतु इसके लिए इस पे, इसी टॉपिक पे मेरा एक अलग वीडियो है, अगर आप मेरे चैनल पे जाएंगे, प्लेलिस्ट में जाकर आप उसे देखना मत भूलिएगा, इससे आपको और फ़ायदा मिलेगा। जाते जाते एक और बात, माँ दुर्गा की लाल चुनरी या कोई लाल दुपट्टा अगर आप घर ला घर लाते हैं, मंदिर से आपको खजाने के तौर पर मिलता है, तो वह भी आपको मंदा असर देता है। अगर आपके पास है तो आप उसे 40 दिन से ज़्यादा अपने घर पे मत रखिए। ऐसी हालात में आप चाहो तो पहले को जल प्रवाह करके आप नया ले आइए, इससे आपकी आस्था को ठेस भी नहीं पहुंचेगी और आपका नुकसान भी नहीं होगा। भाइयों, अब मैं आपको बात करता हूं कि इस पे क्या आपको उपाय करना चाहिए। ऐसा इंसान अगर अपने भाइयों की सेवा करता रहता है तो इसकी किस्मत हमेशा चमकती रहेगी। छोटी कंजकों और कन्याओं को मीठा बांटना बहुत उत्तम उपाय है। दीवार अब बनाकर तोड़ने का उपाय जो मैंने आपको बताया है कि अगर दिक्कत आ रही हो तो आपको ये उपाय किसी अच्छे lal kitab के जानकार से पूछ कर ही करना चाहिए। भाई की औलाद को पालना इस इंसान की किस्मत की चाबी होगी। अपने भाई की संतान को, खास करके बेटे को, अपने भतीजे को बिजनेस में शामिल कर सकते हैं अपने साथ, ताकि उसका फ़ायदा, उसकी किस्मत का फ़ायदा आपको और आपका, आपकी मेहनत का फ़ायदा उसको भी मिलता रहे।
शादी वाला लाल जोड़ा आप घर से निकाल दीजिए, उसके लिए मैंने आपको भी बताया है। अब बात करते हैं कि कैसा कारोबार ऐसे इंसान को करना चाहिए। ऐसे इंसान को दालों का बिजनेस, मसालों का बिजनेस, ये काम फ़ायदा देते हैं। चाहे इनकी सेलिंग करे, होलसेलिंग करे, ट्रेडिंग करे, आयुर्वेदिक या डाइजेशन सिस्टम से, हाजमे से रिलेटेड दवाइयाँ, उनका भी बिजनेस कर सकता है। फ्रूट बहुत बड़ा बिजनेस है ये, फ्रूट का, वेजिटेबल्स का, उसकी इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का, मसालों के काम। दोस्तों ये सारे जो मैं कारोबार के बारे में बताता हूँ, इसको भी आगे डिटेल में समझने के लिए आपको थोड़ी सी मेहनत खुद भी करनी पड़ेगी और अच्छे जान, जान के lal kitab के जानकार के पास जाकर आपको उससे मार्गदर्शन लेना चाहिए। मैं आपको हमेशा, मेरी कोशिश रहती है कि lal kitab के उपायों का अधिक से अधिक ज्ञान आपको दे सकूं। lal kitab के अंदर जो मंगल है उसका जो संबंध वो भी खून से ही गिना गया है और दुनिया की हर बीमारी का पता डॉक्टर भी खून से ही लगाते हैं। इसलिए कभी भी आपको मेडिकल इमरजेंसी हो तो आपको डॉक्टर जितना आपको लिए फ़ायदेमंद है उतने ही फ़ायदेमंद आपके लिए lal kitab की रेमेडीज़ और उपाय भी हो सकते हैं। और मेरे कई दोस्त गाहे बगाहे इमरजेंसी में मेरे पास अपने मित्र संबंधी या रिश्तेदारों को भी भेजते रहे हैं जिनको इमरजेंसी पड़ी और वो उपाय उनके ऊपर बड़े चमत्कारिक तरीके से असर किए और कभी उनको मेडिकल जितनी ही अच्छी सुविधा और कभी-कभी तो उससे ज़्यादा जल्दी रिजल्ट्स मिले। ये मेरी कई सालों के जो खुद का किए हुए एक्सपीरियंस है उससे ही मैं ये सब कुछ संभव कर पाया। इसके लिए मैं lal kitab का और उन सभी अपने गुरुजनों का जिन्होंने अपने विद्वान होने की वजह से, उनके अनुभव की वजह से उन्होंने मुझे गुरु रूप में अपना पूरा अनुभव मेरे साथ शेयर किया, मुझे उन्होंने सिखाया, मैं उन सबका धन्यवाद करता हूँ। और ख़ास करके पंडित रूपचंद जोशी जी का, जो जिन जो इस किताब के रचयिता हैं, जिनकी वजह से ये lal kitab दुनिया में आ सकी। दोस्तों, हम नए नए टॉपिक पर चर्चा करते रहते हैं, कुछ ना कुछ नया लेकर आते हैं आपके लिए। आप हमारे साथ हमेशा बने रहिए। आप अपने मैसेजेस के ज़रिए, अपने ईमेल्स के ज़रिए, फ़ोन्स के ज़रिए आप हमारा हौसला बढ़ाते रहे हैं, आगे भी बढ़ाते रहिए। हमारे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आगे जल्दी ही हम नए टॉपिक पे आएंगे, जल्दी ही नए नए सिलसिले की चर्चा करेंगे। तब तक अपना आशीर्वाद बनाए रखिए। धन्यवाद, नमस्कार।
फेसबुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। साथ ही अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।